देखिए, आम बोलचाल में एक शब्द का हम लोग बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, favour, F A V O U R, favour. तो इस वीडियो में Favour का हिंदी और English में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे, अपने आम बोलचाल में किस तरह से इसको सेंटेंसेस में प्रयोग करेंगे उसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, Favour मतलब होता है सपोर्ट या फिर टू प्रोवाइड सपोर्ट या टू गिव रिलीफ टू, मतलब किसी की सपोर्ट करना, सहायता करना, पक्ष लेना को हम Favour बोलते हैं। जैसे मेहरबानी करते हैं, do me a Favour, मेरे लिए मेहरबानी करो। तो हिंदी में अर्थ हुआ Favour का कृपा दृष्टि, पक्ष, सहायता, मदद, सहारा, इनायत, मेहरबानी, मतलब सहायता देना, सहारा या साथ देना, दस्तगिरी करना को हम Favour बोलते हैं। English में इसके Synonyms आते हैं assistance, help, assist, kindness, aid, support, advocate and ETC, मतलब और भी इसके English में Synonyms हो सकते हैं। चलिए एग्जांपल से इस वर्ड को सेंटेंसेस में अच्छी तरह समझते हैं। जैसे बोलेंगे literally I need your favour in this matter, मतलब सचमुच ही मुझे इस मामले में आपकी ज़रूरत है, आपकी Favour चाहिए, आपकी कृपा चाहिए। दूसरा एग्जाम्पल है कि do me the Favour, मुझ पर उपकार करो, मेहरबानी करो, that do not do any favour to me now, कि अब मुझ पर कोई उपकार मत करो। ठीक है, तो उम्मीद है आपने Favour शब्द को English और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare Desk.